बस्पा की सीट पर इस वक्त पेच फसा हुआ है एक मिश्रा बस्पा क्या करेगी ऐसे में क्योंकि बहुजन समाज पार्टी की एक विधायक है अनिल सिंग जिन्होंने वीजेपी को वोट किया है भीमराव अंबिटकर को लेकर कॉंग्रेस समर्थन कर रही थी साथ विधायक भीमराव अंबिटकर कर समर्थन कर रहे थी लेकिन ऐसे में बस्पा की स्थिति मुझे लगता है ना कोई बहुत ज्यादा रोल प्लेइंग नहीं है क्योंकि वो इतने ज्यादा कंटेंड हो गये हैं इतने ज्यादा लिम्टेड हो गये हैं कि उनके लिए बहुत लिम्टेड तो यह वहाँ की सारी की सारी डैनामिक्स है तो बस्पा कोई बहुत जादा नहीं कर सकती है और मुझे यह लगता है कि हो सकता है बस्पा के बहुत सारे बिधायक जो बोल भी रहे होंगे क्योंकि बस्पा की कंडिशन भी अगर आप देखें जो एक पॉलेटिकल थाकत होती है स्टेट में जो रहती है दो हजार चौदा के इलेक्शन के बाद से बहुत सारे टाइम पे आप देखें तो उनका कोई रणनीतिक बयान बाजी भी उनकी तरफ से नहीं आ रही है कोई प्लानिंग नहीं आ रही है तो बहुत कॉंटेंट तरीके में बहुत लिम्टेड इसको कर रहे हैं उससे जादा वो नहीं कर पाएंगे सर्वश नहीं देखें अभी जो मेरे मित्र लोग बोल रहे हैं थे माया वती ने खुद क्यों नहीं वो किया और राजा भीया का मैं बोलना चाहूंगा देखें अगर आप हार्ड कोर एक लायल मेंबर है अपनी पार्टी के तो आप चुप-चाप जाते सुभा वोट दे आते इतनी सारी चीजे जो आप सुभा से कर रहे हैं कभी ट्वीट हो रहा है री ट्वीट हो रहा है दस बार बदल रहे हैं इन से मिल रहे हैं बीजेपी के नेताहों से भी मिल रहे हैं तो यह चीज दिखें इसके मकसदों है या तो दिन भर जो है मीडिया को हाईजैक करना चाहते हैं राजा भाईया इसी बहाने कि हम मीडिया पे बने रहें और चारो जगा हमारी चर्चा होती रहें या फिर यह है कि अभी भी उनका जो डाइलेमा है स्टेट ऑफ माइंड है वो डिफरेंट है और वो हर जगा टटोल रहे हैं कि मुझे कहां क्या बेनिफिट होगा दूसरी चीज़ अगर माया वतीजी का देखें तो माया वतीजी ने क्यों नहीं अपना नॉमनेशन किया क्यों नहीं वो मैदान में उतरें इसके भी दो रीजन हो सकते हैं डिफिनिटली एक सबसे बड़ा फैक्टर यह होता ह है कि हाँ भाई हो सकता है जीत निश्चित है कि नहीं है क्योंकि बड़े और दिग्गस लेटर लीडर जो है वो तभी उतरते हैं जब उनकी जीत निश्चित होती है तो अगर यह देखा जाते कि सबसे बड़ा रीजन यह है ना कि जो बिपक्ष है जिस हिसाब से चुनाओ को गंभीरता से लेना चाहिए इस्टेटिक वे में रणनीतिक वे में वह उतना नहीं ले रहे हैं अभी भी मुझे लगता है कि 2014 के बाद सारी सिच्वेशन्स चेंज हो गई है माइक्रो नेवल पर इन लोगों को आना चाहिए